आप विपक्ष पर तो आरोप लगा देते हैं चाहर जी, लेकिन आप किसानों को समझाने में नाकामयाब तो रहे ना।
प्रधानमंत्री जी
ये तो आपकी जिम्मेदारी थी कि आप इनके हित के लिए अगर कोई कानून ला रहे हैं तो आप समझाएंगे ना उनको।
देखिए, किसान किसान जो है, देखिए किसान बहुत भोली कौम है, किसान बहुत सीधी कौम है। किसान के मन में जब तक किसान, किसान कैसे पढ़ेगा ड्राफ्टिंग में क्या है, किसान को क्या पता उन कानून के अंदर क्या है। और जब किसान जब तक समझ पाया, जब तक देश के विपक्षी घटिया गठबंधनों ने मिलकर उनके ऊपर आरोप लगाना शुरू कर दिया और उनको काले कानून कह कहकर कह कहकर एक, एक झूठ को अगर सौ बार झूठ बोला जाता है तो लोग समझते हैं पता नहीं क्या है, एक भ्रम पैदा करके किया। किसान रेल मोदी जी ने चलवाई, किसान सम्मान निधि मोदी जी ने दी, किसानों के लिए सॉइल हेल्थ कार्ड देने का काम मोदी जी ने किया, किसानों के लिए ऊर्जादाता बनाने का काम मोदी जी ने किया, सही शहद के द्वारा मीठी क्रांति करके मोदी जी ने देने का काम किया। किसानों के लिए लगातार लगातार उनके जीवन में बदलाव लाने के लिए मोदी जी निरंतर काम कर रहे हैं। अभी भी आपने देखा होगा international year of the millets, मोटे अनाज को बढ़ावा देकर जिससे किसानों को लाभ मिल सके, उनकी आय बढ़ सके, वो देने का काम मोदी जी ने किया। आज पूरी दुनिया में बाजरा से लेकर जितने भी मिलेट्स हमारे हैं उनकी मांग, मेरी पूरी बात सुन लीजिए प्लीज, मेरी पूरी बात सुन लीजिए।
ठीक है चाहर जी, लेकिन सरकार आपकी है, देखिए सरकार आपकी है तो ये जिम्मेदारी तो आपकी होगी ना कि आप किसानों को समझाएंगे, आप किसानों को बताएंगे।
दूसरा, नहीं नहीं गिना, देखिए मैं कह रहा हूं किसानों के लाभ
अब विपक्ष के सामने इतना अगर भला कानून है, अगर वो किसानों के भलाई के लिए आप लेकर आ रहे हैं, विपक्ष के सामने आप हथियार डाल देंगे, इतनी कमजोर तो आपकी सरकार नहीं है।
हथियार कभी नहीं डाले। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का कोई भी कदम उठता है तो देश की जनता के 140 करोड़ देशवासियों के हित के लिए उठता है। अगर कदम आगे बढ़ाने होंगे तो आगे भी बढ़ाएंगे और पीछे भी बढ़ाने होंगे तो पीछे भी लाएंगे, लेकिन देश हित पहले है, ये प्रायोरिटी है, नेशन फर्स्ट, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास।
ठीक, ठीक है, हम्म,
और मैं कहना चाहता हूं कि एक भी व्यक्ति उस पूरे आंदोलन में न कहीं पुलिस की गोली चली, न किसी के ऊपर लाठीचार्ज हुआ। और मध्य प्रदेश के अंदर जब दिग्विजय सिंह जी की सरकार थी कांग्रेस पार्टी की, तो आप याद करके देखिए 17 किसानों की हत्या चौराहे पर कर दी गई थी, वो आंदोलन कर रहे थे।
ठीक है लाठर जी, हम्म,
samajwadi party के शासनकाल में राम भक्तों पर किस प्रकार गोलियां चलाई गई, कौन भूल सकता है इन बातों को।
ठीक है लाठर जी, अब आरोप ये है आप लोगों पर कि आप बरगलाते हैं।
आज परिवारवादी और भ्रष्टाचारी पार्टियां एक होकर ठगबंधन करने का काम कर रहे हैं।
ठीक है चाहर जी, आप जो है बरगलाने का काम करते हैं, खासकर किसान वर्ग।
मैंने, मैं सबसे पहले भाई rajkumar chahar जी की बात का जवाब देना चाहता हूं। इन्होंने कहा कि 10 योजनाओं का नाम गिनाया कि प्रधानमंत्री जी ने ये योजना चलाई, किसानों के लिए काम किया।
अभी आप सांसद हैं, दस दिन पहले स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट आई है, किसानों से संबंधित, कृषि से संबंधित स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट आई है, जिस रिपोर्ट में कहा गया है जिन योजनाओं का आपने नाम गिनाया, पांच साल में इन, इनकी सरकार ने, भाजपा की सरकार ने पांच साल में एक लाख करोड़ रुपया, एक लाख करोड़ रुपया सरेंडर कर दिया। घोषणा की थी इन योजनाओं में किसानों पर खर्च करने की, और दस दिन पहले की रिपोर्ट है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इन्हीं योजनाओं का एक लाख करोड़ रुपया वापस कर दिया, किसानों को नहीं दिया, किसानों को खर्च नहीं किया। योजनाएं केवल ढकोसला हैं, योजनाएं सिर्फ भाषण देने के लिए हैं। और ये रिकॉर्ड है स्टैंडिंग कमेटी की इक्यावनवीं रिपोर्ट जो ये कहती है कि एक लाख करोड़ रुपया वापस किए। ये पहली घटना नहीं है, ये हमेशा किसानों के साथ ऐसे ही छल करते हैं। uttar pradesh में जब योगी जी की पहली सरकार आई तो इन्होंने घोषणा की विधानसभा में कि हम उनतालीस हजार करोड़ रुपया किसानों का माफ करेंगे, लेकिन ऐसा कानून, ऐसे हथकंडे, ऐसे तरीके अपनाए कि इक्कीस हजार करोड़ रुपए वापस ले लिया। मैंने विधान परिषद में मुद्दा उठाया था कि उनतालीस हजार करोड़ में से घोषणा उनतालीस हजार करोड़ की हुई और इक्कीस हजार करोड़ रुपया आपने वो कहां खर्च किया, किसानों का वो पैसा कहां गया। ये घोषणा किसानों करते हैं और किसानों को लॉलीपॉप दिखाते हैं, किसानों की बात करते हैं और वो पैसा डाइवर्ट करके दूसरे खर्चों में करके किसानों को बर्बाद करने का
ये तो सम्मान निधि देने की बात करते हैं। samajwadi party ने अपने शासनकाल में किसानों के लिए ऐसा क्या करके दिखा दिया था जिससे आपको ये लग रहा है कि आप बेहतर हैं इनकी सरकार से?
सब। मुलायम सिंह यादव जी की और akhilesh yadav जी की सरकार किसानों की सरकार थी। हमारी सरकार का सत्तर परसेंट, साठ परसेंट बजट, साठ से सत्तर परसेंट बजट किसान और गांवों पर खर्च होता था, किसानों की खुशहाली पर खर्च होता था। आज इन्होंने खाद के ऊपर, आप देखिए, खाद, यूरिया खाद और डीएपी खाद का कट्टा बोरा पचास किलो का था। सब्सिडी घटाना तो इनके सब्सिडी घटाने के लिए किसान के साथ धोखा किया, पहले पांच किलो चुरा लिया और अभी एक महीना पहले पैंतालीस किलो से चालीस किलो कर दिया, अब चुरा लिया दस किलो। किसान के खाते में से, किसान के थैले में से दस किलो यूरिया चुरा लिया। जब यूरिया कम हो जाएगा तो पैदावार कम होगी और किसान बर्बाद होगा। यही नहीं रुके, जो यूरिया के अंदर पैंतालीस परसेंट नाइट्रोजन होता था, नाइट्रोजन ही मेन यूरिया होता है, बहका के सल्फर कोटेड के नाम पर पैंतालीस परसेंट सैंतीस परसेंट कर दिया। ये ऐसी चोरी करते हैं, ऐसी चोरी करते हैं जो किसान को बर्बाद करने का काम करती है। ये घनघोर विरोधी भाजपा सरकार किसान विरोधी सरकार है।
चार जी आरोप।